आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे adventure gold coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में। अभी इसके प्राइस में ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा का पंप देखने को मिला है। कल से अभी तक अच्छा खासा मूवमेंट इसके प्राइस में और ओवरऑल cryptocurrency मार्केट में भी हमें अच्छा मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो क्या कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है कि पूरा जो cryptocurrency मार्केट है वो यहाँ पर ओवरऑल ग्रीन जोन के अंदर दिखाई दे रहा है। बी टी सी जो कि seven to eight percent down था, आज दस से ग्यारह परसेंट पंप देखने को मिल रहा है। तो सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इस कॉइन के अंदर आपने अगर बाय किया है, प्रीवियसली बाय किया है, तो आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या हो सकते हैं या as a trader long term short term के पर्सपेक्टिव से किन एरियाज पर आप नज़रें बनाए रख सकते हैं, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का इथेरियम है साइन अप बोनस और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी यहाँ पर इथेरियम अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से डाउनलोड करेंगे तभी आपको साइन अप बोनस देखने को मिलेगा। आ, अभी इसकी प्राइस 1.26 यूएसडीटी चल रही है, 1.37 वाला एरिया इसने टच किया। डेली क्लोजिंग के अंदर अगर देखें तो आज की जो क्लोजिंग है वो यहाँ पर अच्छी खासी ग्रीन कैंडल देखने को मिली। ऑलमोस्ट 80 सेंट से लेके इसने 1.15 वाला एरिया टच किया और अभी 1.37 वाला एरिया इसने टच किया था। अच्छा खासा मूवमेंट प्रीवियसली भी इसमें देखने को मिला था और ऑलमोस्ट 70 सेंट से इसने अच्छा खासा एरिया 1.8 वाला एरिया टच किया था। ऑलमोस्ट अगर देखें तो 150% से ज़्यादा का मूवमेंट <coughs> सॉरी देखने को मिला था। तो एक अच्छा खासा मूवमेंट इसकी प्राइस में देखने को मिल रहा है। ओवरऑल cryptocurrency मार्केट की अगर बात करें, बीटीसी की बात करें तो 38,500 पर ट्रेड कर रहा है। 39,000 से ऊपर वाला एरिया टच किया और कल की डेट में अगर बात करें तो ऑलमोस्ट 35 से भी नीचे चला गया था। नीचे की तरफ अगर सपोर्ट की बात करें बीटीसी को तो 36,600 था, जिस एरिया को इसने मेंटेन किया और अभी 38,000 से ऊपर ट्रेड कर रहा है। 38 एक लोकल सपोर्ट एरिया है। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस जो है वो 40,400 है, जो कि अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया है और उस एरिया से ऊपर डेली क्लोजिंग करे तो वो सपोर्ट मेंटेन करेगा। यहाँ पर फर्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही है, यूएस जो है अपने जो ट्रूप्स वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो यूक्रेन नहीं भेज रहा है, वो इस वॉर में शामिल नहीं हो रहा है। हाँ, हालांकि वो नाटो को अपनी जो सेना वगैरह है, जो भी ट्रूप्स वगैरह है वो सेंड ज़रूर कर सकता है और वो करेगा, लेकिन डायरेक्टली वो यूक्रेन के साथ नहीं जाएगा, डायरेक्टली वो यूक्रेन के साथ आकर रूस से लड़ाई नहीं करेगा। और इसी न्यूज़ के बाद कुछ टाइम बाद यहाँ पर एक अच्छा खासा मूवमेंट हमें बीटीसी में देखने को मिला। ओवरऑल मार्केट जो है, चाहे यूएस मार्केट और यहाँ पर जो नाटो वगैरह है, जी सेवन है, उन्होंने भी कुछ सैंक्शन लगाने की बात करी, कुछ लिमिट्स वगैरह जो है ट्रेडिंग वगैरह जो भी इनके बीच होगी तो कुछ लिमिट्स उनकी सेट की जाएगी रसिया की। तो ये सारी चीज़ें, हालांकि अटैक बहुत मेजर टाइप से हो रहा है। ऑलमोस्ट 150 जो नागरिक वगैरह हैं वहाँ के सिटीजन्स वगैरह जो भी हैं उनकी मौत हो गई है। तो ये बहुत ही ज़्यादा ब्रूटल चीज़ें चल रही है वहाँ पर। बाकी मार्केट की अगर बात करें cryptocurrency मार्केट की, तो उसमें एक ओवरऑल मार्केट सारे coins ten to fifteen percent up है, बी टी सी ऑलमोस्ट दस परसेंट पंप के अंदर है। तो ये अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है। थोड़ा सा एक डर का माहौल था कि मार्केट बहुत ज़्यादा गिर जाएगा, वो चीज़ें नहीं देखने को मिली है। हालांकि अभी थोड़ा सा ट्रेडिंग से बच्चे मार्केट में क्या स्टेबिलिटी देखने को मिलती है, तो ये सारी चीज़ें। हाँ, तो आप थोड़ा बहुत बाय करके सेल आउट कर सकते हैं, लेकिन जो लेवरेज वगैरह है आप इनमें ट्रेडिंग <clears throat> ना करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा लिक्विडेटेड हुए कल की डेट में भी बहुत ज़्यादा लिक्विडेशन देखने को मिली। दूसरा जो इंडियन मार्केट है, शेयर मार्केट, उसमें बहुत ज़्यादा लिक्विडेट हुए, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टर ने अपने पैसे खो दिए। तो ये चीज़ों से थोड़ा सा बचे, क्योंकि चीज़ें अनसर्टेन हो रही है, कहाँ से क्या कुछ न्यूज़ निकल के आए, क्या बयान आए कि, किन चीज़ों के। और यहाँ पर इन लोगों ने 80 सेंट, 90 सेंट्स, 1 USDT के अराउंड में बाई किया है, एज अ ट्रेडर बाई किया है स्पॉट के अंदर। वो यहाँ पर देखिए मूवमेंट अच्छा खासा मूवमेंट आपको देखने को मिला, 1.37 टच किया, एक स्टेबिलिटी देखने को मिल रही है। तो यहाँ से ऊपर की तरफ वापस से इसको जो रेजिस्टेंस एरिया है, सपोर्ट एरिया की बात करें तो डेली के अंदर अगर ये 1.13 से ऊपर डेली क्लोजिंग करता है तो ये सपोर्ट मेंटेन करेगा। अभी उससे ऊपर ट्रेड कर रहा है। 1.52 वाला जो एरिया है, 1.5 वाला एरिया 100 डे का डेली मूविंग एवरेज है और वो इसके लिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया। तो हो सकता है ये वापस ट्राई करे, थोड़ा सा मूवमेंट वापस से देखने को मिले। 1.3 से ऊपर 1.4 के अराउंड में आप एज अ ट्रेडर अगर आपने एंट्री ले रखी है तो आप वहाँ पर एग्जिट हो सकते हैं। अच्छा खासा आपको प्रॉफिट 40 से लेके 45-50% तक का प्रॉफिट आपको देखने को मिल रहा होगा, तो वो प्रॉफिट लेकर आप निकल सकते हैं। जिन लोगों का शॉर्ट टर्म का पर्सपेक्टिव है या लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है, वो यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊपर की तरफ मैं टारगेट सबको बताता हूँ 1.52 के ऊपर ऑलमोस्ट 1.9 वाला जो एरिया है ये इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा और वहाँ से ऊपर डेली क्लोजिंग करेगा, सपोर्ट देखने को मिलेगा। उसके बाद 2.4 वाला एरिया 2.95, 3.5 वाला, शॉर्ट टर्म वाले 2.45 से लेके 2.9 तक एग्जिट हो सकते हैं। और जिनका लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव हो 3.5, 4.2 या फिर इसका जो हाई है जहाँ पर इसकी लिस्टिंग हुई थी 5.4, वहाँ तक देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। मार्केट बहुत वोलेटाइल है, बहुत ज़्यादा रिस्की है। प्रॉपर रिसर्च, प्रॉपर न्यूज़ वगैरह का ध्यान रखें। इंडियन न्यूज़ चैनल पर ध्यान नहीं देना है, इंग्लिश न्यूज़ चैनल वगैरह को फॉलो करना है जो बिल्कुल ऑथेंटिक आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, या फिर जो भी यूक्रेन या रसिया के जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल्स हैं वहाँ उनको फॉलो करें आप, उनको देखें कि उनकी तरफ से क्या कुछ बयान निकल के आ रहे हैं, आगे के लिए उनकी क्या रणनीति, ये सारी चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए आप अभी ट्रेडिंग वगैरह करें। हालांकि ट्रेडिंग से थोड़ा सा बचें, स्पॉट वगैरह से, सॉरी लेवरेज वगैरह से। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.